अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो तुरुंती सब्सक्राइब कीजिए और साथ में और नोटिफिकेशन बेल आइकन को भी दबा दिजिए ताकि मेरी आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहले पहुंचे दोस्तों जैपनीज कारमेक सुजुकी ने रिसेंटली एक प्रीमियम एशुबी को रिवील किया है ग्लोबली एक रॉस के नाम से जो की टोईटा की आर एबी फोर पे बेस्ट है दोस्तों जो की बहुत जल्दी इंडिया में लाँच होने वाली है दोस्तों और जहां तक इसकी लाँच डेट की बात कर तो इसका सीधा सीधा मुकाबला होने वाली है दोस्तों एम जी हेक्टर टाटा हैरियर और महिंदरा एंड महिंदरा के प्रीमियम एशुबी एक शुबी फाइब डबलो से जले दोस्तों बात करते हैं इसके फ्रंट प्रॉफाइल की तो यहां पे आपको हैड्लैम प्रेंट ग्रिल और बीच में सुजूकी का लोगो और भौती सांदार ग्रिल यहां पे दिया गया है हेक्जागनल रेक्टेंगलर सेप में और नीचे स्किट प्लेट बहुती सांदार देजाइन में आपको सिल्बर कलर में मिलने वाले हैं साइड प्रॉफाइल के गरम बा बात करें तो length 4635 mm width 1855 mm height 1690 mm wheelbase 2690 mm ground clearance 190 mm and boot space दिया गया है 490 liters fender पर प्रोबाइट किया गया है 4x4 का वेजिंग और वार्बियम के अगरम बात करें तो प्यानों ब्लैक फ्रीज में LED turn indicator के शांद दिया गया है which will be electrically adjustable and foldable और इसके लावा आपको इसमें मिलने वाले है all wheel drive का option और इसके window line पूरी तरो black out किया गया है और top in minute में आपको dual tone का option मिलने वाले है और roof में आपको मिलने वाले हैं बहुती सांदार black color का roof rail और rear में आपको shark fin antenna भी दिया गया है दोस्तों rear profile के अगर हम बात करें तो यहां पर बहुती सांदार LED tail lamp provide किया गया है सबसे उपर आपको integrated spoiler with high mounted stop lamp defog and rear wiper provide किया गया है tail gate के ठीक center में आपको दिया गया है Suzuki का logo just उसके नीचे number plate की जगा just उसके उपर यहां पर reverse parking camera और dual tone यानी piano black penis में यहां पर rear bumper provide किया गया है जिसके उपर आपको reverse parking sensors भी दिया गया है दोस्तों चलिए दोस्तों बात करते हैं इसके interior की तो यहां पर आपको काफी premium interior मिलने वाले है दोस्तों leather app poster आपको यहां पर provide किया गया है और सभी seats पर आपको दिया गया है height adjustable head rest और इसके साथ ही center console में provide किया गया है arm rest उसके नीचे cool storage भी दिया गया है दोस्तों और center console में ही two cup holder आपको मिल जाते है दोस्तों practicality की अगर हम बात करें तो यहां पर कोई भी दिक्कत नहीं होने वाले है दोस्तों driver side tray भी provide किया गया है passenger side tray and center tray भी यहां पर दिया गया है दोस्तों जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हो और इसके लावा बहुती सांदार 9 इंच का floating touch screen infotainment system provide किया गया है center console में जो की support करने वाला है apple carplay android auto bluetooth connectivity navigation radio fm aux and usb को और इसके steering wheel three spoke tiltable telescopic leather wrapped दिया गया है दोस्तों जिसके left side audio mounted control and right side adaptive cruise control दिया गया है दोस्तों और इसके लावा आपको इसमें मिलने वाले है six speed manual and cbt gearbox का option इसके लावा इस premium SUV के top in minute में मिलने वाले हैं बहुती सांदार panormic sunroof जहां तक rear cabin की comfort and convenient की बात करें तो यहां पे बहुती सांदार जगह रहने वाली है दोस्तों और rear passengers के लिए यहां पे AC winds and middle में आपको दिया गया है armrest with two cup holder और सभी seats पे आपको मिलने वाले है height adjustable headrest rear seats 60-40 split हो जाते है दोस्तों जिससे इसका boot space increase किया जा सके और इसमें total 490 liters का boot space आपको provide किया गया है दोस्तों जहां तक engine की बात करें तो इसमें provide किया गया है 2.5 liter 4 cylinder petrol engine और power specification के अगर हम बात करें तो 182 BSP की power and 270 lm का peak talk generate करता है वहीं इसमें दिया गया है दोस्तों hybrid plug-in battery 18.1 kwh का और दोनों मिला के generate करते हैं दोस्तों 300 BSP power चले दोस्तों बात करते हैं safety features की तो आपको इसमें मिलने वाले हैं 6 airbag, ABS with EBD with brake assist, electronic stability program with hill hold assistance, traction control, reverse sparking, sensors, reverse sparking, camera, seatbelt reminder, driver side and co-passenger side, keyless entry, push start stop button, auto dimming, IRVM, tyre pressure, monitoring system, isopic child seat, anchorage, height adjustable driver seat belt, engine immobilizer, front impact beam, side impact beam, anti-tap device, speed alert system जैसे premium safety features मिलने वाले हैं ये थी दोस्तों latest update सुजूकी की upcoming premium SUV एक रोस के बारे में information आपको कैसे लगी नीचे comment section में जरूब बताएगा दोस्तों और एक like तो बनता है दोस्तों आज के लिए बस इतना ही मिलते हैं नई वीडियो पे तब तक के लिए thank you, धन्यबाद, जैन्द कर दोस्तों आपको के बाले हैं झाल झाल